वागत है आप सभी का स्लीपी क्लासेज में दोस्तों, सोशॉलोजी में हम बहुत से कॉंसेप्स पढ़ते हैं और बस ऐसे रटते चरे जाते हैं कि एक्जाम क्राक हो जाए और बस मार्क्स मिल जाएं तो लेकिन आज की वीडियो में नौट रियल, रील से उठाए गए और शायद कॉंसेप्स बेटर समझाएंगे ठीक है दोस्तों, सबसे पहरा दैसे दोस्तों एक कॉंसेप्ट था वस्ते हैं का इसको ऐसे फर्ष हैं कहते हैं जर्मन वरे लोग तो जर्मन वर्ड था, वेबर ने समझाया वेबर ने बोला कि जो sociologists हैं, उनके लिए वर्स्ते हैं करना जरूरी है वर्स्ते हैं का मतलब अगर देखें, लिटरल सेंस में मतलब क्यों होता है, understanding, समझना जरूरी है तो बहुत ही जैसे कि बड़र बच्चे समझना ठीक है लेकिन आपको मैं एक वीडियो के थूरू समझाता हूँ जो मुझे एकदम से वीडियो देखते हूँ लगा कि ये वर्स्ते हैं हो रहा है तो चली, एक वीडियो देखते हैं, आपको थोड़ा बेटर समझाएगा कि understanding, कहते कि इसको हैं, ओके दोस्तों, ये एक सीन है, मुवी है, जिन्दगी ना मिले की दोबारा उसमें शाइद आपने मुवी देखियो कि इसमें सीन होता है कि यहां पर रित्यक रॉशन बात कर रहे होते हैं और इनको कहा जाएगा कि ऐसे कोई फोन बाहर फेंग दो और सच में फोन बाहर फेंग देते हैं, और इस पर रित्यक रॉशन बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए है अब यहां पर रित्यक रॉशन का जो परस्पेक्टिव है, वो ये कह रहे हैं कि भई, sorry कहिए, and sorry कहिए, तो I'll be okay, एक बार आप feel तो कीजिए कुछ बुरा किया आपने, understand तो कीजिए मेरा दर्द अब यहां पर फरहान अक्तर, sorry कहते हैं, लेकिन रित्यक रॉशन को लगता है कि maybe he is not understanding, वस्ते हैं नहीं कर पारे मेरे दर्द का, तो देखना कैसे understanding, इसी movie में समझ आता है हमें, कि कैसे understanding increase हो जाती है, with time, अब यहां पर फरहान अक्तर, later in the movie, अपने father को विजिट करने जाते हैं, and यह father इनके biological father है, लेकिन पाला नहीं है, इनको, social father नहीं है, तो, and ऐसे फरहान अक्तर को रखते है कि नसीरुदीन शार, जो father है, biological father, उन्होंने abandon कर दिया कभी बच्पन में फरहान अक्तर को, and कभी पूछा भी नहीं, तो इस पर काफी वो थोड़ा नराज हैं, काफी गुस्से में, and वो मिलने जाते हैं मैंने फादर को कि कभी न कभी, कहीं न कहीं, शायद तुमसे मुलाफात होगी, पर यह नहीं समझ भाया कभी भी कि जब तुमसे मिलूँगा, तो कभी ना क्या हैं, I'm sorry इन्हाँ अब यहाँ पर, फरहान अक्तर को sorry शब्द सुनाई देता है, and उनको एहसास होता है, वस्टे हैन होता है, कि वो sorry नहीं कह रहे, ठीक है, जो उनके फादर है, abandon कर दिया, लेकिन sorry नहीं कह रहे तो दोस्तों, इसी मूवी में ही हमें एक बात समझ आती है, कि वर्स्टे हैं, अब फाइनली, जब फरहान अक्तर ने समझा कि क्या दर्द था, रित्यक रोशन का, वहाँ पर उनके और ग्रिवांसिस भी थे, जो उनको लग रहा था, रित्यक रोशन को कि समझ ही नहीं पारे फरहान अक्तर, तो लेकिन later in the movie ही समझ आता है, कि जब फरहान अक्तर जो रित्यक रोशन के shoes में आए, और रित्यक रोशन की position में आए, तो उनको पता लगा कि what रित्यक रोशन मेंट, कि जब दिल से sorry निकले, तब sorry कहना, तो यह व wise आप कभी उनका perspective समझ ही नहीं सकते, वेबर वस्टेहन को इस level पर चाहते हैं ले जाना कि हम पूरा recreate करें, क्या conditions थी, किस condition में इंसान ने ऐसा decision लिया, etc, पूरा recreate, जो बहुत बढ़िया इस जिंदगी न मिले की दुपारा कि सीन में समझ आता है, आपको एक और सीन दिखा जो data अगर चेक करें, एक बहुत बढ़ी article भी था, तो article में कहते हैं कि जो सबसे ज़्यादा crime किये जाते हैं, वो men द्वारा किये जाते हैं, और जिस पर crime होता है, वो भी men होते हैं, तो ideally तो एक मर्द ही मर्द का दुश्मन होना चाहिए, यह लगना चाहिए हमें data को देख जेसे कर, कि सारे crime मर्द कर रहे हैं, और सारे crimes हो भी मर्द पे रहे हैं, तो मर्द ही मर्द का दुश्मन है लेकिन ऐसा कभी कहा क्यों नहीं जाता, ठीक है, अगर कहा भी जा रहा है, तो क्या कहा जा रहा है कि ओरत ही ओरत की डुश्मन होती है, क्या मतलब हुआ, एक concept है, sociology पेट्रियॉर्चा बारगेंट। तो में समझें कि कि सक्षाथ इप पूड़ेंटूम्स bones बीक्रलावट ज्युनानावे फान वर्ड इंग Inva बाकी में द्वारा मैं आपको एक वीडियो के तुरू दिखाता हूँ पहली बात तो ये दिखाने के ट्राइ की जारी है कि आपकी अपर क्लास के हो अमीर हो सदल्ली अब आपकी शादी हो जाएगी शादी हो जाएगी तो वहाँ जाके काम करना पड़ेगा आपको ऐसे वाला जैसे दिखाने का बहुत अच्छा है लेकिन चलो वो पॉइंट नहीं अभी लरीता पावार जी के एंट्री होगी दूसरे एक gender को sex को represent करती है आपने भी हमारा साथ छोड़ दिया अगर आपने हमारा साथ छोड़ दिया तो आप भी समझे कि आपकी position भी गई आपको जो हम अच्छा जो हम जो एक दरजा दे रहे थे वो दरजा समझे गया तो लेकिन यहाँ पर सड़नली ललिता पावार विल रियाक्ट आण शीविल से नहीं नहीं मैं तो आपकी टीम में ही हूँ तो यहाँ पर काफी क्लियरली नजर आता है कि अरे जो यह dominant male कह रहे है परिवार में मैं तो उसके साथ totally agreement में हूँ और जो भी आपको लगे सही जैसे भी आपको लगता है यह गलत है तो accordingly मैं भी agreement में हूँ यह गलत है ठीक है तो यह बहुत ही बढ़िया तरह से नजर आता है एक patriarchal bargain का जो बहुत ही बढ़िया एक concept जहाँ पर women जो है particularly वो क्या करती है जो male कहते हैं उसके हामे हामे लाकर अपनी position अपनी stature को rise करती है otherwise उनको लगता है कि male dominant world में कोई और तरीका नहीं है rise करने का इसके beyond दोस्तों बहुत सैसे सवाल है जो मैं आपके लिए open ended सोच रहा हूँ जो छोड़ा छोड़ रहा हूँ आप अपने बताइएगा जैसे कि lately बहुत सारे जगाओं पर ऐसा हुआ है कि जैसे आप देखते हैं इवन कि जैसे बहुत बढ़िया article थे एक London reviewer books में LRB में वो article publish हुआ तो वहाँ पर कहा जाता है कि लेटली दुनिया भर में ऐसा political environment बन गया जहाँ पर जो पढ़े लिखे लोग थे उनके खिलाफ शुरू हुई मुहीम कि ये पढ़े लिखे लोग हैं हावर्ट चले जाते हैं जैसे आपने सुना अभी होगा हमारे political campaigns में भी कहा गया था कि हावर्ट चले जाते हैं इनको क्या पता ground realities के बारे में इनको छोड़िए हम आपको ground reality वाले नेता लेकर आएं आपके लिए आप उनको अपनाईए ठीक है तो एक ऐसा मुहीम शुरू हुई थी not only in India across the world कि जहां पर जितना पड़ा लिखा इनसान उसको उतना जैसे कहा जाता था जो even की जो अगर आप कहें secular होना भी एक तरह से गाली बनता गया तो ठीक है इसको हम academic ली देखें तो वहां पर article बहुत बढ़ी article था तो कभी मैं उस पर भी डालूँगा एक वीडियो तो लेकिन आप यहां पर आपके लिए एक सवाल है दोस्तों यह सवाल है कि जो PhD है जैसे आपसे सवाल किया है कि PhD किसी ने इतनी दिमाग लगाया पहले graduation करी फिर post graduation फिर M.Phil किया होगा शायद फिर PhD करने गया PhD कर लिया तो उसके बाद उसके कोई कोई जॉब है लगसे उसको professor बनना है कोई कुछ और बनना है तो PhD एक qualification के जैसे नजर आती है तो आपका क्या मानना है दोस्तों मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ यहां पर थोड़ा इसलिए अकाडमिकली पूछ रहा हूँ कि PhD दोस्तों qualification है यह achievement है for that matter कुछ भी अगर आप पूछों अपने अगर degree की है अगर आपने master's की है जो आपने जो भी किया ठीक है अपने let's say IIT IIM से कोई आपने degree ले ली तो वो degree आपकी qualification मनती है यह achievement है इस पर क्या सोचते हैं आप तो latest जो हमारा political environment है उसको वो qualification का दर्जा देता है वो कहरा achievement नहीं है यह कि आपने IIT IIM Harvard etc से कोई पढ़ाई करी है that's not an achievement that's just a qualification it just qualifies you for certain certain jobs and certain things तो दोस्तों सोचो इस पर बैठके and यही सोचो and social they go hand in hand थोड़ा सा मैंने सोचा कि concepts आपको वीडियो के थुरू समझाए and आसपास इतनी sociology घट रही है कैसे उस sociology को हम थोड़ा समझ पाए, grasp कर पाए यही करते रहेंगे अपने various courses में भी and सबसे importantly दोस्तों अगर आप जो अकबारों में जब जहांकते हो तो थोड़ा सा जो आप पढ़ाई कर रहे हो उसको समझ पाओगे, मज़ा आएगा ठीके, चलिए मिलेंगे अपने अगले वीडियो तो बहुत तीचल and दोस्तों आज हमारे जैसे 5,000,000 subscribers पूरे हुए तो just एक number ही है तो वैसे मैं मज़ा कर रहा हूँ, I'm trying to be humble तो it's not just a number for us it's just, it's a big deal for us it really motivates us to keep giving you very very good content and हम try करते हैं कि कोई भी ऐसा content ना बनाए जो click beta show, जिसमें कोई भी बस फालतू की बाते हो लेकिन कुछ काम की चीज़ ना हो even कि ये वीडियो में भी मैं try कर रहा हूँ टेक केर